अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम तौफ़ीक है और आप देख रहे हैं Tofik Tech। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा आपके कंप्यूटर स्क्रीन पर जो आइकन्स बने हुए हैं उन सबको आप कैसे सॉर्ट कर सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको राइट क्लिक कर देना है, ठीक है। ये मेरे कंप्यूटर स्क्रीन है यहाँ पे प्रॉपर, और उसके बाद में मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा सिंपली सॉर्ट बाय, ठीक है। राइट क्लिक करने के बाद में यहाँ पे सॉर्ट बाय पे जैसे ही क्लिक करता हूँ तो नेम, सबसे पहले नेम आता है, उसके बाद में साइज़ आता है, यानी कि आपका जो आइकन्स हैं उसका साइज़ के हिसाब से ये मॉडिफाई हो जाएंगे, ठीक है, ऑटोमेटिकली अरेंज हो जाएंगे यहाँ पे, ठीक है, सेलेक्ट करने के तुरंत बाद। तो यहाँ पे इसके बाद में आता है हमारे पास में आइटम टाइप, नेक्स्ट आता है हमारे पास में डेटा डेट मॉडिफाइड, ठीक है, यानी कि डेट के लाइक आपने फॉर एन एग्जांपल एक सप्ताह पहले आपने कोई फोल्डर बनाया है, ठीक है, ये वाला, और आपने एक फोल्डर बनाया है कल, ठीक है, तो सबसे पहले वाला जो फोल्डर रहेगा वो ऊपर रहेगा, उसके बाद में नीचे वाला रहेगा, ठीक है। तो डेट के हिसाब से ये मैनेज हो जाएगा। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा और सॉर्ट पे आऊँगा, सॉर्ट्स बाय नेम, नेम के थ्रू ऑलरेडी ये सिलेक्ट हो रखे हैं, ठीक है। इसके बाद में यहाँ पे साइज़ के हिसाब से, ठीक है, किसका साइज़ बड़ा है ये छोटा है उसके हिसाब से ये मैनेज हो जाएंगे यहाँ पे, ठीक है। ये जो आइकन्स हमारे यहाँ पे बने हुए हैं, तो साइज़ पे मैं क्लिक करूँगा। देखिए सबसे पहले Microsoft Edge, desktop data, Google Chrome, Acrobat DC हमारे पास में यहाँ पे आ गया, ठीक है। इसी तरीके से यहाँ पे सॉर्ट बाय पे जाऊँगा और आइटम टाइप, यानी कि एक ही जैसे आइटम जो है वो सिमिलर टाइप के जो आइटम है वो एक साथ आएंगे, ठीक है। उसके बाद में फिर दूसरे टाइप के जो आइकन्स हैं वो सिमिलर टाइप के अलग से आएंगे, ठीक है, यानी कि दूसरे स्पेस में आएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे मैं कर देता हूँ आइटम टाइप पे क्लिक, ठीक है। एक जैसे आइटम्स जो हैं वो ऊपर आ गए हैं, ठीक है, उसी हिसाब से one by one by one ये अरेंज हो गए हैं, ठीक है जी। इसके बाद में हम यहाँ पे सॉर्ट बाय पे क्लिक करेंगे, डेट मॉडिफाई, जो मैंने सबसे पहली डेट में आइकन्स बनाया होगा वो सबसे पहले आएगा, उसके बाद में जो हम बनाते आए हैं वो आएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे डेट मॉडिफाइड पे क्लिक करेंगे तो यहाँ देखें सबसे पहले माइक्रोसॉफ्ट एज बना था, डेस्कटॉप डेटा बना है, ठीक है, Acrobat, Google Chrome, control, recycle bin, network, this PC user, ठीक है। ये यानी कि राइट साइड से चलता है, यानी कि लास्ट से चलता है, यहाँ से चलेगा, ठीक है। उसके बाद में this PC, network, recycle bin, control, Google Chrome, Adobe Acrobat DC आएगा, डेस्कटॉप डेटा आएगा, उसके बाद में माइक्रोसॉफ्ट एज आएगा, ठीक है। इस तरीके से आप अपने कंप्यूटर स्क्रीन पर जो आइकन्स बने हुए हैं उनको सॉर्ट्स कर सकते हैं। मिलते हैं दूसरे वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ में, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि आने वाले जो videos हैं वो और भी बेस्ट होने वाले हैं। Tata, take care, bye.